श्री नाज्जी गुरुजी गोलाखादेश, माभगवती गोलाखादेश, राची वाले भाहिर बाबा गोलाखादेश, आप सभी गोलाखादेश वीरों की साधना के बारे में बहुत सारी बाते आपको इंटरनेट के माध्यम से प्राप्त होती होगी, बहुत सारे मंतर यंदर तंतर भी बताया जाते हो, सिबसे पहले अगर कोई आपको वीर साधना दे रहा हो, तो उसके हाथ पर आपको देखना चाहिए, कि वीर कंगन है क जिसके हाथ में वीर कंगन होता है वो अधिकृत होता है वीर साधना के लिए या उसने वीर साधना की हो ऐसा एक प्रमान मिलता है आज जो मैं आपको वीर साधना दे रहा हूं और जो वीर साधना जो मैं अपने शिविर में बताने वाला हूं दोनों में अंतर हैं कि कि con Rather एक बावबन वीर कोते हैं बड़ा गूर बात बता रहा हूँ यह आपको शायद कोई और ना बताए इसको ध्यांद से सुनेगा जो बावबन वीर होते हैं वो और जो वीर होते हैं वो दोनों अलग हैं जब मैं बोलू वीर साधना और जब मैं बोलू बावन वीरों में से एक की साधना तो दोनों में अंतर होगा बावन वीर भायरव बाबा के सेवक हैं जिनका राजा नरसिंग वीर है और वो बावन वीरों को बैठाया जाता है उस कंगन में या फिर जो उनके राजा है वो उसमें बैठते हैं अलग अलग वीरों की साधना होती है अलग अलग शक्तियों के लिए जैसे अगर मारन करना है या कोई बहुत कंभीर तंत्र करना है तो उसके लिए रख पिपासी वीर होते हैं तो आपने जिस पर वो वीर चला दिया उसका शरीर का जो चमड़ा है वो फट फट के खुन निकल और वो दर्दनाक मौत मतता है इतना खतरनाक होता और वीर की खासियत क्या है वो किसी की बात नहीं मनता ना वो डेवता से उसको बह है ना उसको दनवो से बह है ना उसको प्रेट से बह है वो उसको किसी से बह नहीं है जर्वो बहरभ बाबा की सेवा में लगे रहते है तो तो वह एक बावन वीर की साथना होगे जो मैंने बोला कि वह मैं अपने मतला अपने सानित दे में आप लोगों को कराऊंगा उसके अलावा एक और वीर होते हैं वह वीर जिनको वीर बनाकर स्थापित किया जाता है जैसे की जो राजस्तान गुजरात शेत्र चेत्र के लोगों नॉर्त में भी बहुत जगा पर वीरों को स्थापित किया जाता यह बहुत फेमस वीर है जो बुलेट वाले भीर जी हैं ऐसे बहुत सारे वीर होता है जो इस्ट इंडीया वाले हैं इन नहीं है यहां पर ब्रह्म देवताओं का स्थापना उता है जैसे ही कोई बहुत शक्थी शाओ रहता है Ary यह बिल्कुल साख्षा देवता होते है जो काम करता है ऐसे ही वीर भी होते हैं तो बावन वीरों में और जो वीर साधना आज दे रहा हो इस वीर में अंतर है यह वो लोग होते थे जो सच में वीर होते थे और वह वीर्गत्य को प्राप्थ हो मतलब उनका नाच्राल देथ नहीं होने के कारण उनको एक स्थान दे आ जाता है और वह लोगों के साहता करते है तो वह वीर साधना आज मैं आपको दे रहा हूं कैसे करना है इस वीर साधना को करना है जो उब्टा हुआ सुरज हो मतलब जब आमावस्या हो और आमावस्या के बाद पूर्णीमा की तरफ जो चंद्रमा है वो बढ़ आओ वैसे समय में किसी व्रस्पतिवार को आपको दिन भर का उपवास रखना है ठीक है दिन भर का उपवास रखने वाद जो उपवास व्रत आप तोडएंगे रात में तो वह आपको खीर खा करके तोड़ना है ऐसा करके आप 2 घंटे मौन वरस्त में जाएंगे मध्यर आत्री में आप या फिर मद्यरात्री से 5 विट पहले स्नान करेंगे और लाल कपड़ा पहनेंगे लाल बस्तर पहन के यह साधना होता है और लाल आपका आसन भी होना चाहिए लाल बस्तर पहन करके आपको जो दूसरा करना है बोहने गत्र लगाना करके रूमी सिंगरव इक जड़ होता है यह फिर एक वानिज्य, है, जो आपको किसी भी के दुकान, पूजा के दुकान, और और सदी के दुकान पर कहीं भे मिल जाएगा उससे आपको एक अपने चारों तरफ घेरा खीचना है ठीक है उस घेरा को खीच करके उसके अंदर आप बैठ जाएए एक मीठा पान का पत्ता बनवा के पहले से रखे और उसमें एक लॉंग डाल दीगे मतब लॉंग से उस पान का बंदन होना चाह में और कुछ जो है सुपाड़ी वह वहां पर पूरा रखेगा बीना काटे हुए एक दीपक जलाएगा घीका कुछ धूप जलाएगा अगरवत्ती मत जलाएगा धूप जलाएगा और अपने सर को बांध लीजिएगा ठीक है और ध्यान करके जो मंत्र मैं आपको बताने व मंत्र है जब तारा तूरी स्वाहा फिर से सुनिए जब तारा तूरी स्वाहा इसका आप लोग 5000 जब किजेगा अगर आपने सब कुछ सटीक किया तो इसके बाद जिस भी वीर को आप बुलाना चाहते हैं उस वीर का आपके सामने आगमन होगा जो भी आपको कर्म उस वीर से करवाने हैं जो भी आपकी मनोकामना है उस वीर को बताईए और वो वीर आपका काम कर देगे बहुती सिंपल सी साधना और सुरक्षित साधना है लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा कि आप लोग घर में इस साधना को ना करें अब फिर वापस आते हैं हम लोग वीर साधना पर हम लोग जो वाट्सअप डूप है वीर साधना का वो इस आमावस्था के बाद मैं शुरू करूंगा जिसमें कि उस 51 दिन में मैं आप लोगों को जो आपका बंधन है जो वीरों के लिए बहुत जरूरी होता है भैरव की साधना बहुत जरूरी होती है और फिर नर्सिंग वीर की साधना वीर कंगन के साथ आप लोगों को मैं प्रदान करूंगा कि इसके अलावा मैंने एक दस दिन का प्रोग्राम ऐसा भी रखा है जिसमें कि 31 दिन आप घर पर साधना करोगे और बाकी का 10 दिन हैं जिसमें वीड साधना होगी वह 10 दिन साधना होगे नुद के लिए वह हम लोग साथ मिलकर देंगे मेरे सामने करोगे तो कुछ ऊच नीच होगी तो वह भी देखने के लिए मैं बैठा रहूंगा क्योंकि वीरों की साधना में बहुत खतरा होता है और बहुत तरह के जीव जन्तु जो होते हैं जो पराजीव जन्तु होते हैं वह आप आप लोगों को सुरक्षित रखे आपके परिवार को सुरक्षित रखे ऐसा मेरे मेरा कामना है नर्सिंग वीर का आशिरवाद आप लोगों पर बना रहे हैं के लिए इतना ही इसके अलावा अगर आप साधना मुझसे सीखना चाहते हैं तो मेरे वाट्षप ग्रूप है जिसमें बेसिक साधना मैं सिखाता हूं उससे आप जुड सकते हैं अभी एक साधना शिविर होने वाला है अगर आप साधना करते हैं तो एक से तीन तारिक रात तक एक साधना शिविरा शिवपूरी में उसमें आप जुड़ सकते हैं अगर आपको मुझसे अपाइट्मेंट लेना है तो मेरा वेबसाइट है www.aghortantarhasa.xyz इसके अलाबा मेरे एक किताब है इस वीडियो के बाद आप लोगों का जोबी समस्या होगी कीलन से रिलेटेड वो सॉल्वे जाएगी आप सभी को आदेश आदेश अदेश अलाग आदेश झालाग एक का जोब सादावी आप सकते अलाग टादेश एक का जोबी समस्ते इस अलाग एक का जोब।